नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका मोटिवेशन की धारा में बहुत बहुत स्वागत है। बड़ी सोच का बड़ा जादू कैसे चलता है, बड़ी सोच का बड़ा जादू हमारे जीवन को कैसे बदल सकता है, हम उसी बारे में इस वीडियो में बात कर रहे हैं। इसके ऊपर मैंने दो वीडियो पहले भी बनाई है, आप उसे भी देख सकते हैं। ऑथर कहते हैं कि सक्सेस का रिलेशन लोगों से होता है, इसीलिए आपको सक्सेसफुल बनने के लिए ये ज़रूरी है कि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ लें। अगर आप लोगों को ध्यान से देखेंगे तो आप उनसे यह सीख सकते हैं कि ज़िंदगी में सक्सेसफुल कैसे बना जा सकता है, और ये सीखने के बाद आप उसे अपनी लाइफ में उतार सकते हैं। तो जब भी आप सक्सेसफुल लोगों से मिलें तो आप उन्हें गहराई से एनालाइज करें। जब आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि अनसक्सेसफुल लोगों को दिमाग की एक भयानक बीमारी होती है। ऑथर उसे बहानासाइटिस बीमारी का नाम देते हैं। बहानासाइटिस यानी कि एक्सक्यूज करने की बीमारी। हर असफल व्यक्ति में ये बीमारी बहुत ही तेजी से विकसित हो जाती है और ज़्यादातर आम आदमियों में ये बीमारी थोड़ी बहुत तो होती ही है। एक्सक्यूज देने की बीमारी सफल और असफल व्यक्तियों के बीच में एक बड़ा अंतर है। सफलता की सीढ़ियां पर बिना रुके चढ़ने वाला व्यक्ति बहानासाइटिस का रोगी नहीं होता, जबकि असफलता की ढलान पर लगातार फिसलने वाला व्यक्ति लगातार एक्सक्यूज देता रहता है। वो इस बीमारी की चपेट में बहुत बुरी तरह से आ जाता है। अपने आसपास के लोगों को देखने पर आप पाएंगे कि जो व्यक्ति जितना सफल होता है वो उतने ही कम बहाने बनाता है, पर जो व्यक्ति कहीं भी नहीं पहुंच पाता उसके पास कहीं पहुंचने की कोई योजना भी नहीं होती। उसके पास बहानों का एक भंडार होता है। असफल लोग फौरन ये बता देते हैं कि उन्होंने फलाने व्यक्ति का काम क्यों नहीं किया या वे उसे क्यों नहीं करना चाहते थे। उनके काम ना करने के लिए हमेशा एक बहाना तैयार रहता है, इसलिए वो ज़िंदगी में नाकाम रहते हैं। लेकिन सक्सेसफुल लोगों की ज़िंदगी को अगर आप एनालाइज करेंगे तो आप उन सब में एक ही बात कॉमन पाएंगे कि वो कभी भी एक्सक्यूज़ नहीं देते। सफल व्यक्ति भी वही बहाने बना सकता है, पर वो बहाने नहीं बनाता। दोस्तों, रूजवेल्ट अपने बेजान पैरों का बहाना बना सकते थे, ट्रूमैन अपनी एजुकेशन की कमी का बहाना बना सकते थे, कैनेडी ये कह सकते थे कि प्रेसिडेंट बनते वक्त उनकी उम्र कम थी, जॉनसन और आइजनहावर हार्ट अटैक का बहाना ले सकते थे। किसी भी बीमारी की तरह अगर एक्सक्यूज़ करने की बीमारी का भी सही वक्त पर इलाज ना किया जाए तो ये बहुत ही बुरी तरह से बढ़ने लग जाती है और ये आपके विचारों पर हावी हो जाती है और व्यक्ति इस तरह से सोचने लगता है जैसे कि मेरी हालत उतनी अच्छी नहीं है जितनी की होनी चाहिए, अब मैं लोगों के सामने अपनी इज्जत बचाने के लिए कौन सा बहाना बना सकता हूँ, मुझे अच्छी एजुकेशन नहीं मिली, मेरी उम्र कम है या मेरी उम्र ज़्यादा है, मैं बहुत ही बदकिस्मत हूँ, मैं गरीब हूँ, मेरे माँ बाप अच्छे नहीं हैं, मेरी परवरिश अच्छी नहीं हुई। ये सब असफल लोगों के एक्सक्यूज़ होते हैं।
असफलता की बीमारी से पीड़ित व्यक्ति जब किसी अच्छे बहाने को चुन लेता है तो फिर वो इसे कसकर जकड़ लेता है। फिर वो इस बहाने के सहारे लोगों को और खुद को ये समझाता रहता है कि वो जीवन में आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहा है। और हर बार जब वो बीमार व्यक्ति बहाना बनाना शुरू करता है तो वो बहाना उसके सबकॉन्शियस माइंड में गहराई तक चला जाता है। जब हम किसी चीज़ को रिपीट करते रहते हैं तो एक दिन वो हमारे सबकॉन्शियस में जाकर बैठ जाती है। आपके विचार चाहे सकारात्मक हो या फिर नकारात्मक, आप जब बार बार उन्हें दोहराते रहते हैं तो वो बहुत तेज़ी से फलते फूलते हैं। शुरुआत में तो हर बहाना बनाने वाला व्यक्ति ये जानता है कि वो झूठ बोल रहा है, लेकिन जितनी बार वो इस चीज़ को दोहराता जाता है, वो उसके सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाता है और एक दिन वो खुद भी इसे सच समझने लग जाता है और यही उसकी असफलता का सबसे बड़ा कारण है। तो आमतौर पर एक्सक्यूज़ देने की बीमारी कई तरह की हो सकती है, परंतु मोटे तौर पर ये चार तरह की होती है। पहली तो है हेल्थ का एक्सक्यूज़, दूसरा है बुद्धि का एक्सक्यूज़, तीसरा है उम्र का और चौथा है किस्मत का एक्सक्यूज़। तो पहले एक्सक्यूज़ में इंसान ये कहता है, मैं क्या करूँ, मेरी तबीयत ही ठीक नहीं रहती। ये हेल्थ का एक्सक्यूज़ है। पर हेल्थ का एक्सक्यूज़ भी कई तरह का होता है। कई लोग बिना किसी बीमारी को बताए यूं ही कहते रहते हैं कि उनकी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, जबकि कई लोग अपनी बीमारी का नाम जोर जोर से पुकारते हैं और फिर विस्तार से आपको बताते हैं कि उनके साथ क्या गड़बड़ है। बुरी हेल्थ को लेकर हजार बहाने बनाए जा सकते हैं और उनसे ये सिद्ध भी किया जा सकता है कि अपनी बीमारी के कारण ही वो आदमी नहीं कर पा रहा है जो वो करना चाहता है। अपनी बीमारी के कारण ही वो बड़ी जिम्मेदारी का बोझ नहीं ले पा रहा है। इसी कारण वो ज़्यादा पैसा नहीं कमा सकता, इसी कारण वो सक्सेसफुल भी नहीं हो पा रहा। पर क्या ज़्यादातर मामलों में ये सिर्फ बहाना नहीं है? जरा एक पल के लिए सोचे कि बेहद सक्सेसफुल लोग अपनी हेल्थ का रोना रो सकते थे, पर उन्होंने कभी ऐसा नहीं किया। डॉक्टर्स की माने तो इस दुनिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो पूरी तरह से हेल्दी है। हर एक व्यक्ति के पास हेल्थ से रिलेटेड कोई ना कोई इशू जरूर है। कई लोग कुछ हद तक या फिर काफ़ी हद तक हेल्थ का बहाना लेकर अपने घुटने टेक देते हैं, जबकि सक्सेसफुल लोग ऐसा कभी नहीं करते। ऑथर कहते हैं कि उनके साथ दिन में दो घटनाएं हुई जिससे उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला कि अपनी सेहत के बारे में सही और गलत नज़रिया क्या होता है। क्लीवलैंड में एक भाषण देने के बाद एक तीस साल का व्यक्ति उनसे अकेले में मिला। उसने कहा कि उसे उनका भाषण बहुत ही अच्छा लगा, पर उसने ये भी कहा कि उसे नहीं लगता कि ऑथर के विचारों से उसे कोई फ़ायदा हो सकता है। उसने बताया कि उसे हार्ट से रिलेटेड बीमारियां हैं और उसे खुद का ध्यान रखना पड़ता है। उसने ये भी कहा कि वो अभी तक चार डॉक्टर के पास जा चुका है, परंतु किसी डॉक्टर को उसकी बीमारी का पता नहीं चला। उसने ऑथर से पूछा कि ऐसी कंडीशन में उसे क्या करना चाहिए। ऑथर ने जवाब दिया कि वो कोई हार्ट डिजीज़ का डॉक्टर नहीं है और वो हार्ट के बारे में कुछ नहीं जानता, पर एक आदमी के रूप में वो ये ज़रूर बता सकता है कि इस कंडीशन में वो खुद क्या करता।
पहली बात तो ये कि वो सबसे अच्छे हार्ट के डॉक्टर के पास जाता और उसकी राय को ही फाइनल मान लेता, लेकिन आपने तो पहले ही चार डॉक्टर से चेकअप करवा लिया है और उन्हें आपके दिल में कोई खराबी नजर नहीं आई, तो अब पांचवें डॉक्टर का फैसला आपको मान लेना चाहिए। हो सकता है कि आपके हार्ट में कोई बीमारी ना हो और यह सिर्फ आपके मन का वहम हो, पर अगर आप इसकी चिंता करेंगे तो एक ना एक दिन आपको सचमुच ही हार्ट से रिलेटेड कोई बीमारी हो जाएगी। अगर आप बीमारी के बारे में सोचते रहेंगे, उसे खोजते रहेंगे और उसकी चिंता करते रहेंगे तो आप एक ना एक दिन उस बीमारी को ढूंढ ही लेंगे। फिर ऑथर ने उन्हें दूसरी सलाह यह दी कि उन्हें डॉक्टर शिडलर के द्वारा लिखी हुई एक महान पुस्तक how to live 365 days a year जरूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि इस बुक में उन्होंने लिखा है कि अस्पताल में जो मरीज भर्ती होते हैं उनमें से तीन चौथाई लोगों को दरअसल कोई भी हेल्थ प्रॉब्लम नहीं होती। उनकी बीमारी का असली कारण मानसिक या भावनात्मक होता है। जरा सोचिए, हमारे देश में तीन चौथाई लोग सिर्फ इसलिए अस्पताल के बिस्तर पर पड़े रहते हैं क्योंकि वे अपनी भावनाओं को काबू में नहीं रख पाते। तीसरी बात ये कि आप जिंदा दिल बने रहिए। आप तब तक जिंदा रहिए जब तक आप मर ना जाएं। जिंदगी और मौत को लेकर फालतू चिंता करने की जरूरत नहीं है। जब तक आप इस धरती पर हैं तब तक जिंदा हैं, तो फिर आप एक अधूरी जिंदगी क्यों जिएं? मौत के बारे में चिंता करने से व्यक्ति समय बर्बाद करता है। जितने टाइम तक वो अपनी मौत के बारे में सोचता है उतने टाइम तक वास्तव में वो मुर्दा ही होता है। फिर ऑथर बताते हैं कि हवाई जहाज में एक दूसरा अजीबो-गरीब वाकया उनके साथ हुआ। जब हवाई जहाज आसमान में पहुंच गया तो उन्हें टिक-टिक की आवाज़ सुनाई दी। हैरानी से उन्होंने अपने पड़ोस में बैठे हुए एक आदमी की तरफ देखा जिसके पास से वो आवाज़ आ रही थी। वो ऑथर की तरफ देखकर मुस्कुराया और उसने कहा, डरिए नहीं, मेरे पास कोई बम नहीं है, ये तो मेरा दिल धड़क रहा है। ऑथर को ये सुनकर बहुत हैरानी हुई, इसलिए उस व्यक्ति ने उसे पूरी कहानी सुनाई। सिर्फ 21 दिन पहले ही उसका ऑपरेशन हुआ था जिसमें उसके दिल में एक प्लास्टिक वॉल्व फिट कर दिया गया था। उसने बताया कि टिक-टिक की आवाज़ कई महीनों तक आती रहेगी जब तक कि नकली वॉल्व पर नया ऊतक ना चढ़ जाए। फिर ऑथर ने उससे पूछा कि अब वो क्या करने वाला है, तो उसने कहा, मेरी बहुत सी योजनाएं हैं। मिनेसोटा पहुंचकर वो वकालत करने वाला है, शायद उसे किसी दिन सरकारी नौकरी मिल जाए। डॉक्टर ने उसे कहा है कि उसे पहले कुछ महीनों तक सावधानी रखनी पड़ेगी, पर कुछ महीने के बाद वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ये दोनों कहानियां हेल्थ से रिलेटेड अलग-अलग नज़रिए को दर्शाती हैं। पहला आदमी तो ये जानता भी नहीं था कि उसे क्या बीमारी है, फिर भी वो परेशान था। लेकिन दूसरा आदमी जिसे पता था कि उसे क्या हुआ है, उसका अभी हाल ही में ऑपरेशन हुआ है, फिर भी वो कुछ नया करने के लिए उत्सुक था और वो बहुत ही पॉजिटिव था। इन दोनों ही व्यक्तियों का अपनी हेल्थ के बारे में कितना अलग-अलग नजरिया था। तो दोस्तों, अगर आप अपनी हेल्थ से रिलेटेड बहानों से बचना चाहते हैं, एक्सक्यूज़ देने से बचना चाहते हैं, तो इस वीडियो में आगे बताए गए चार तरीकों को आपको अपनी लाइफ में अप्लाई करना होगा। पहला है कि अपनी सेहत के बारे में बात ना करें।
आप किसी बीमारी के बारे में जितनी ज़्यादा बात करेंगे, चाहे वो कोई सर्दी जुकाम ही क्यों ना हो, वो बीमारी उतनी ही बिगड़ जाएगी। बुरी सेहत के बारे में बातें करना ठीक वैसा ही है जैसा कि आप कांटों को खाद और पानी दे रहे हैं। इसके अलावा अपनी सेहत के बारे में बातें करते रहना एक बुरी आदत भी होती है। इससे सुनने वाला व्यक्ति बोर हो जाता है। सक्सेस की चाहत रखने वाला व्यक्ति अपनी बुरी हेल्थ के बारे में चिंता नहीं करता। अपनी बीमारी का रोना वो कभी नहीं रोता। रोना रोने से आपको थोड़ी बहुत सिंपथी जरूर मिल सकती है, पर आप खुद में डीमोटिवेट होते हैं। दूसरा तरीका है कि अपनी हेल्थ के बारे में फालतू की चिंता करना छोड़ दें। फेमस डॉक्टर वॉल्टर ने लिखा है कि मैं हमेशा फिजूल की चिंता करने वाले लोगों को ऐसा ना करने की सलाह देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक आदमी को देखा जिसे इस बात पर पूरा विश्वास था कि उसका गॉल ब्लेडर खराब हो गया है, जबकि वो आठ बार अलग अलग क्लिनिक में एक्सरे कराने गया, उसका गॉल ब्लेडर पूरी तरह से दिख रहा था और डॉक्टर का कहना था कि ये सिर्फ उसके मन का वहम है और उसे कोई बीमारी नहीं है। डॉक्टर वॉल्टर ने उसे कहा कि अब उसे अपने ऊपर मेहरबानी करना चाहिए और गाल ब्लेडर का एक्सरे कराना छोड़ देना चाहिए। उनका कहना है कि सेहत का ज़रूरत से ज़्यादा ध्यान रखने वाले सैकड़ों लोग ऐसे हैं जो बार बार जबरन अपना ईसीजी कराते रहते हैं, जबकि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तीसरा तरीका ये है कि आपकी हेल्थ जैसी भी है, आपको उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। एक पुरानी कहावत है कि जब मैं अपने फटे जूतों को लेकर दुखी हो रहा था, तब मैंने एक बिना पैरों वाले आदमी को देखा, तब मुझे ऊपर वाले से कोई शिकायत नहीं रही और मैंने अबंडेंट फील किया। इस बात पर शिकायत करने के बजाय कि आपकी सेहत में क्या अच्छा है और क्या नहीं, आपको इस बारे में खुश और अबंडेंट होना चाहिए कि, कि आपकी बॉडी में क्या अच्छा है और आप अबंडेंट फील करेंगे और बीमारियों से बचे रहेंगे। और चौथा और आखिरी तरीका है कि अपने आप को अक्सर ये याद दिलाएं कि जंग लगने से बेहतर है कि घिस जाना। जब आपको ये कीमती जीवन मिला है तो उसका आनंद लीजिए, इसे बर्बाद ना कीजिए। जिंदगी जीने के बजाय अगर आप चिंता करते रहेंगे तो आप जल्दी ही किसी अस्पताल में भर्ती हो जाएंगे। ऑथर अपने बारे में बताते हुए कहते हैं कि उन्हें डायबिटीज़ है। जब उन्हें इस बीमारी के बारे में पता चला तो डॉक्टर ने उन्हें एक हिदायत दी थी कि डायबिटीज़ एक शारीरिक बीमारी है, अगर वो इसके बारे में अपना नेगेटिव नज़रिया रखेंगे तो वो हमेशा परेशान रहेंगे और बीमारी बढ़ती चली जाएगी और उनकी ज़िंदगी नर्क बन जाएगी। डायबिटीज़ होने के बाद ऑथर कई डायबिटीज़ के मरीजों से मिले और उन्हें पता चला कि इस बीमारी के बारे में लोगों का अलग-अलग नज़रिया है। एक आदमी को ये बीमारी नई-नई लगी थी और उसे लेकर वो बहुत परेशान रहता है। जरा सा मौसम बदला और वो घबरा जाता है और बहुत ही इमेच्योर बिहेव करता है। इतना ही नहीं, उसे इन्फेक्शन से इतना डर लगता है कि वो सर्दी खांसी वाले आदमी को देखते ही दूर भाग जाता है। इसके अलावा वो डरता है कि वो कहीं ज़्यादा मेहनत ना कर ले, इसीलिए वो कभी कुछ भी नहीं करता। उसका ज़्यादातर टाइम चिंता करते हुए ही गुजरता है।
साथ ही साथ वो दूसरे लोगों को अपनी बीमारी के बारे में कहानियां सुनाता रहता है। दरअसल उसकी बीमारी डायबिटीज नहीं है, असल में बीमारी उसके दिमाग में है। वो अपनी बीमारी का बहाना लेकर लोगों से सिंपैथी हासिल करना चाहता है। दूसरी तरफ एक पब्लिकेशन हाउस का मैनेजर है, उसे हाई लेवल का डायबिटीज है और उसे तीस गुना ज्यादा इंसुलिन लेना पड़ता है। पर वो व्यक्ति बीमारों की तरह नहीं जीता, वो अपने काम में मजा लेता है और जिंदगी का पूरा आनंद लेता है। एक दिन उस आदमी ने कहा कि देखा जाए तो डायबिटीज एक समस्या तो है, पर दाढ़ी बनाना भी तो एक समस्या है। पर मैं इस बारे में कभी चिंता नहीं करता, मैं सचमुच बीमार नहीं पड़ना चाहता। जब मैं इंसुलिन के इंजेक्शन लेता हूँ तो मैं अपनी बीमारी को नहीं कोसता, बल्कि उस आदमी को दुआएं देता हूँ जिसने इंसुलिन की खोज की है। तो दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये दुनिया नेगेटिव और पॉजिटिव नजरिया रखने वाले लोगों से भरी पड़ी है। अगर आप सक्सेसफुल बनना चाहते हैं तो आपको अपना नजरिया पॉजिटिव रखना ही होगा। ये वो रास्ता है जिस पर चलकर आप जो चाहे वो हासिल कर सकते हैं, फिर वो चाहे कोई ला इलाज बीमारी ही क्यों ना हो। आप comment करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगती है। आपका एक comment हमारा मोटिवेशन बढ़ाता है। वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।